रिसेंटली मेरे चैनल पे ये क्वेश्चन आया था बहुत सारे पेरेंट्स के द्वारा कि अगर बच्चे को breast milk हम नहीं पिला पा रहे हैं किसी वजह से, मान लीजिए माँ का दूध एकदम भी नहीं बन रहा है या फिर किसी और कारण से माँ माँ का दूध अवेलेबल नहीं है, तो हम क्या करें, बच्चों को एनिमल Milk दें या फिर Formula milk दें? तो इस क्वेश्चन का आंसर बहुत सारे पेरेंट्स खोजते हैं, क्योंकि कई बार ऐसे सिचुएशन होती है कि माँ का दूध अवेलेबल नहीं होता है या माँ का दूध इतना कम होता है कि बच्चे का पेट नहीं भरता है। तो अभी मैंने रिसेंटली लास्ट फ्यू मंथ्स में कई सारे वीडियोस बनाए हैं बच्चों की ब्रेस्ट फीडिंग के ऊपर कि ब्रेस्ट फीडिंग के अमाउंट कैसे बढ़ाया जा सकता है, कैसे पता चलेगा कि बच्चा को, बच्चे को पर्याप्त मात्रा में मदर का Milk मिल रहा है। तो इस ब्रेस्ट फीडिंग सीरीज़ में मैं नेक्स्ट यही आंसर करने वाला हूँ कि अगर माँ का दूध पर्याप्त मात्रा में नहीं बन रहा है तो बच्चे को कौन सा Milk दिया जाए, Formula milk दिया जाए या फिर उसको हम एनिमल Milk दे सकते हैं या नहीं। तो देखिए, इसमें सबसे पहली बात तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि किसी भी सिचुएशन में अगर माँ का दूध किसी भी तरीके से अगर अवेलेबल हो रहा है या फिर बनने के चांसेस हैं, तो हमें ट्राई तो ये करना चाहिए कि बच्चे को माँ का दूध दिया जाए। माँ का दूध बच्चे के लिए हर तरह से परफेक्ट है, उसमें न्यूट्रिशन बच्चे के लिए पर्याप्त मात्रा में होता है, पचने में आसान रहता है और जो सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि माँ के दूध से बच्चे को माँ की इम्यूनिटी ट्रांसफ़र होती है, जो कि किसी भी और चीज़ से हो नहीं सकती। और बच्चा सेफ़ रहता है, कोई भी इन्फेक्शन नहीं लगता है, क्योंकि माँ का दूध डायरेक्ट मदर से बच्चे की बॉडी में जाती है तो वहाँ इन्फेक्शन के कोई चांसेस नहीं रहते हैं। बट मान लीजिए कि किसी सिचुएशन में अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो हम क्या करें? तो सबसे पहले तो हमें ये ट्राई करना चाहिए कि जहाँ तक हो सके मदर का दूध बच्चे को दिया जाए। अगर आपकी दूध की मात्रा पर्याप्त नहीं है बट थोड़ा भी दूध आ रहा है तो ज़रूर आप प्रयास करो कि अपने दूध को बच्चे को पिलाओ, बच्चे को अपने ब्रेस्ट पे लैच करो, ब्रेस्ट पे अटैच करो, बच्चा दूध पिएगा तो ऑटोमेटिकली आपकी दूध की मात्रा बढ़ जाएगी। और इसके साथ साथ और भी जो टेक्निक्स जिससे हम मदर की Milk सप्लाई बढ़ा सकते हैं उसको मैंने एक सेपरेट वीडियो के माध्यम से समझाया है, तो वीडियो आप ज़रूर देख लो और ट्राई करो कि जहाँ तक हो सके सिर्फ अपने मदर की Milk से बच्चे को हम पोषण दे सकें सिक्स मंथ के एज तक, जीरो से सिक्स मंथ की एज तक हम बच्चे को माँ का दूध ही पिलाएं, बाहर का दूध ना दें, कोई भी Formula milk या एनिमल Milk देने का ट्राई ना करें जहाँ तक पॉसिबल है। तो इसके लिए मैंने पूरा एक डेडिकेटेड वीडियो बना के रखा है और उसमें सारे टेक्निक समझाया है। उसके बावजूद भी आपका Milk अगर सफिशिएंट नहीं आ रहा है तो ज़रूर आप एक बार Pediatrician से या लैक्टेशनल कंसल्टेंट की मदद से ट्राई करें कि कुछ मेडिसिन से भी अगर आपकी Milk सप्लाई बढ़ जाए तो वो भी अच्छा रहता है। बट फाइनली अगर सब कुछ ट्राई करने के बाद आपका Milk सफिशिएंट अमाउंट में नहीं बन रहा है तो उस सिचुएशन में हमें क्या करना चाहिए, Formula milk यूज़ करना चाहिए या फिर बॉइल्ड Cow milk हम यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए, इसमें एक बहुत सिंपल सी बात है कि जीरो से बारह महीने तक, मतलब बर्थ से एक साल की एज तक हम एनिमल मिल्क बच्चों को नहीं देते हैं। तो इसलिए अगर मदर मिल्क अवेलेबल नहीं है तो उस सिचुएशन में हमें Formula Milk बच्चों को देना है और Formula Milk आपको अपने Pediatrician से एक बार डिस्कस कर लेना है कि सच में बच्चे को Formula Milk की ज़रूरत है या नहीं। तो अगर Formula Milk आप स्टार्ट करते हो तो ये जान लो कि Formula Milk जो है जीरो टू सिक्स मंथ के एज के लिए स्टेज वन Formula Milk आता है और सिक्स मंथ से ट्वेल्व मंथ के लिए स्टेज टू Formula Milk आता है। और ये Formula Milk जो है वो एक पर्टिकुलर स्टैंडर्ड मेंटेन करना पड़ता है सारे कंपनीज जो भी Formula Milk बनाते हैं। तो सारे फार्मूला जो अप्रूव्ड हैं, जो अच्छे कंपनी के हैं, आई एस आई अप्रूव्ड हैं, वो सारे फार्मूला में एक बेसिक स्टैंडर्ड उनको मेंटेन करना पड़ता है और गवर्नमेंट से ये रेगुलेटेड है। इसमें ये नहीं हो सकता कि उस उसकी क्वालिटी में कुछ कमी आ जाए। तो बेसिक क्वालिटी सब में मेंटेन होती है। तो आप चाहें तो कोई भी गवर्नमेंट से approved I S I mark approved formula अपने बच्चे को दे सकते हैं। फार्मूला में चॉइस की ऐसी कोई बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है, अनलेस कि डॉक्टर ने आपको प्रिस्क्राइब किया हो कि स्पेशल तरीके का फार्मूला किसी स्पेशल डिजीज़ की वजह से दिया हो, तो वो बात अलग है। टर्म बेबी को जो बच्चा डेट के टाइम पे मतलब 37 वीक्स के बाद जन्म हुआ है, कोई भी स्टेज वन फार्मूला आप किसी भी कंपनी का दे सकते हो। मैं यहाँ फार्मूला को प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, बट अगर कोई मेडिकल प्रॉब्लम की वजह से आप अगर Formula Milk दे रहे हैं तो मार्केट में अवेलेबल जो भी स्टैंडर्ड फार्मूलाज हैं, अच्छी कंपनीज़ के जो फार्मूलाज हैं, सब बराबर हैं, आप कोई भी फार्मूला यूज़ कर सकते हो। अब क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि जो Formula Milk है वो भी Cow milk से बनता है, तो हम डायरेक्टली Cow milk क्यों ना दें, हम क्यों Formula Milk दें? तो इसमें दो इंपॉर्टेंट रीजन्स आप ध्यान रखिएगा कि Cow milk का जो प्रोटीन है वो बहुत ज़्यादा होता है और छोटे बच्चों को डाइजेस्ट करने में काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है। तो अगर आप मार्केट से लेके Cow milk दे रहे हो तो वो बच्चे की इंटेस्टिन में हानि कर सकता है। दूसरी चीज़ है, Cow milk में दो इसेंशियल न्यूट्रिशन की न्यूट्रिएंट्स की डिफिशियंसी होती है, एक है आयरन और दूसरी, दूसरी है विटामिन सी। तो ये दोनों नहीं होते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे न्यूट्रिएंट्स हैं जो माँ के मिल्क में होते हैं और Cow milk में नहीं होते हैं। तो क्या किया जाता है, Formula Milk का कॉम्पोजिशन उसको चेंज किया जाता है। ऑल्दो वो Cow milk से डिराइव्ड होता है, बट उस पर काफ़ी सारे मॉडिफिकेशंस किए जाते हैं और काफ़ी सारे न्यूट्रिश न्यूट्रिएंट्स ऐड किए जाते हैं और उसका कॉम्पोजिशन ऐसे चेंज किया जाता है या ऐसे मॉडिफाई किया जाता है कि वो ऑलमोस्ट मदर मिल्क के कॉम्पोजिशन के बराबर हो जाए। प्रोटीन की मात्रा में, कार्बोहाइड्रेट की मात्रा में और भी दूसरे इसेंशियल विटामिन्स और मिनरल्स की मात्रा में उसको ऐसे फोर्टिफाई किया जाता है ताकि वो ऑलमोस्ट मदर की कॉम्पोजिशन के करीब, मदर मिल्क की कॉम्पोजिशन के करीब करीब आ जाए और उसका एक बेसिक स्टैंडर्ड मेंटेन किया जाता है। तो बेसिकली इन शॉर्ट आप ये समझ लो कि जो Formula Milk है उसको मदर मिल्क के कॉम्पोजिशन तक लाया जाता है और उसमें प्रोटीन या फिर जो अलग अलग तत्व हैं उनको इतना मॉडिफाई किया जाता है कि वो बच्चे आसानी से उसको डाइजेस्ट कर पाएँ।
फिर भी जितना भी हम कर लें, Formula milk मदर Milk के बराबर इम्यूनिटी बच्चे को प्रोवाइड नहीं कर सकता, बट डेफिनेटली उतना ही न्यूट्रिशन ज़रूर प्रोवाइड करता है। वेर एज Cow milk या कोई भी दूसरे एनिमल का Milk हमें एक साल से कम उम्र के बच्चों को नहीं देना चाहिए। इसका मेन कारण जैसे मैंने बताया, जो Cow milk की प्रोटीन है वो आसानी से बच्चों को बिना मॉडिफाई किए आसानी से डाइजेस्ट नहीं होती है और उससे इंटेस्टिन में प्रॉब्लम हो सकती है, Cow milk प्रोटीन एलर्जी हो सकती है और आयरन की डिफिशियंसी और विटामिन सी की भी डिफिशियंसी हो सकती है। साथ ही साथ जो Cow milk है उसके अंदर सोडियम की मात्रा काफ़ी ज़्यादा होती है, तो एक साल से कम उम्र के बच्चों को अगर हम डायरेक्ट Cow milk दे रहे हैं तो उससे होता है क्या कि उसकी किडनी के ऊपर स्ट्रेस पड़ता है उस हाई सोडियम लोड की वजह से। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट रीज़न है कि हम छोटे बच्चों को, जो एक साल से कम उम्र के बच्चों को हम Cow milk नहीं देते हैं। बट एक साल के बाद बच्चे की इंटेस्टाइन प्रिपेयर्ड हो जाती है, वो Cow milk को डाइजेस्ट कर पाते हैं। तो एक साल से बड़े बच्चों को हम Cow milk दे सकते हैं, Cow milk आइसोलेटेड फॉर्म में भी दे सकते हैं या फिर Cow milk में कोई भी सीरियल घोल के दे सकते हैं। तो आप ध्यान रखिए कि Cow milk हमें डायरेक्टली नहीं देना है एक साल से कम उम्र के बच्चों को। एक साल से कम उम्र के बच्चों को अगर किसी भी वजह से हमें मदर Milk हम नहीं दे पा रहे हैं तो Formula milk देना है। Formula milk में जो चॉइस है वो जनरली किसी भी अच्छी कंपनी का Formula milk आप यूज़ कर सकते हो, इसमें कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है। अगर आपका बच्चा हेल्दी है और बच्चे को दूसरी कोई मेडिकल प्रॉब्लम नहीं है तो आप कोई भी एक स्टेज वन Formula milk जो जीरो टू सिक्स मंथ के लिए है और या फिर स्टेज टू Formula milk जो सिक्स मंथ से ट्वेल्व मंथ की एज के बच्चों के लिए है वो चूज़ कर सकते हो। इसमें आप अपने Pediatrician की सजेशंस भी ले सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करें, दूसरे पेरेंट्स के साथ शेयर करें ताकि उनको भी ये साइंटिफिकली करेक्ट इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thank you.